अगर किसी से भी पूछा जाए कि सबसे पेनफुल चीज़ क्या है तो सबसे पेनफुल चीज़ है आपके गुर्दे के अंदर अगर कोई पथरी हो या नाली के अंदर कोई पथरी हो, इससे ज़्यादा पेनफुल चीज़ नहीं हो सकती। आज मैं आपको इस वीडियो के एंड में छः ऐसी चीज़ें बताऊंगा जिससे आप वो गुर्दे की पथरी प्रिवेंट कर सकते हैं, उससे बच सकते हैं। अस्सलाम जी, मेरा नाम Dr.Harris Qureshi है और मैं आज आपको एक बड़ी ही इम्पॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ जो कि गुर्दे की पथरी कैसे आप प्रिवेंट कर सकते हैं। हम पहले थोड़ी इसकी हिस्ट्री में जाते हैं, आप सुनते रहते हैं लोग हमारे पास आते हैं लोग कि जी शदीद दर्द होता है गुर्दे के अंदर, नीचे नाली में, यहाँ पे पूरा कमर में आपको दर्द होता है और आ, लोग रात को उठते हैं जिसकी वजह से बाथरूमों में ज़मीन के ऊपर लेट जाते हैं जिसकी वजह से मल्टीपल प्रॉब्लम्स होती हैं। रातों को इमरजेंसी में उनको जाना पड़ता है, दिन में इमरजेंसी में जाना पड़ता है, तो इतना पेनफुल होता है। इसका पेन क्यों होता है आपको? गुर्दे में तो इतने पेन के रिसेप्टर नहीं होते जो कि आपको दर्द करें, लेकिन नाली के अंदर जो है काफ़ी रिसेप्टर्स होते हैं। जो गुर्दे के नीचे नाली है उसके अंदर काफ़ी रिसेप्टर्स होते हैं और गुर्दे का जो कैप्सूल होता है जो गुर्दे के कवर करता है वो जब खिंचता है, क्योंकि जब आपकी रुकावट होती है तो पानी भरता है गुर्दे में, तो वो खिंचता है जब, तो वो पेन करता है। तो ये रिसेप्टर्स ज़्यादा पेन करते हैं, तो इस वजह से आपको गुर्दे में पेन हो सकता है, इसमें पेशाब में खून आ सकता है। होता यह है कि पत्थर जो है अक्सर नोकीला होता है, तो जब वो म्यूकोजा जो उसकी लेयर होती है ना, गुर्दे की नाली की लेयर होती है, उसको जब वो टच करता है, रगड़ खाता है वहाँ से, तो वहाँ से ब्लीडिंग शुरू हो जाती है। उसी तरह जिस तरह हमारे मुंह पे चोट लगे तो ब्लीडिंग शुरू हो जाती है, तो उसी तरह वो एक रगड़ लगती है, वो ब्लीडिंग होती है और वो ब्लीडिंग पेशाब के रास्ते से आती है। तो अगर आपको दर्द हो रहा है उस ब्लीडिंग के साथ तो इसका मतलब आपको पथरी हो सकती है। तो ये मेन दो सिम्टम्स होते हैं जिसकी वजह से अक्सर मरीज़ हमारे पास आते हैं। दर्द होता है और ये सारी प्रॉब्लम होती है तो उसके वजह से उल्टी और नोज़िया की भी फीलिंग होती है और इन्फेक्शन भी हो सकता है, बुखार भी हो सकता है, ये भी सिम्टम्स हो सकते हैं और खून का मैंने आपको बताया हो ही सकता है। यूरेटर की नाली है ये बहुत पतली होती है, फोर एम एम कह लें, ज़ीरो पॉइंट फोर सेंटीमीटर कह लें, लेकिन आप अक्सर लोगों को देखते हैं जो कहते हैं कि जी मेरा तो एक सेंटीमीटर का निकल आया पत्थर, मेरा एक दोस्त है उसका एक अशारिया दो सेंटीमीटर का पत्थर, अच्छा बड़ा पत्थर होता है, वो भी पेशाब के रास्ते से खुद ही निकल आया। तो इसमें होता यह है कि ये कॉन्ट्रैक्टाइल होती है, जिस तरह आंतें होती हैं आपकी वो भी कॉन्ट्रैक्टाइल होती हैं, खिंच जाती है, उसी तरह यूरेटर भी थोड़ा सा खिंच जाता है और उसमें से पत्थर निकल जाता है। जो गुर्दे से नाली का एक एरिया होता है वहाँ पे रुकावट होती है, एक कुछ शड़ियाने गुजर रहे होते हैं वहाँ पे रुकावट होती है, और जहाँ ये नाली जो है मसाने के अंदर नीचे खुल रही होती है वहाँ पे रुकावट होती है। तो ये मेन मेन रुकावटें होती हैं, अगर उसको उबूर करता जाए तो पत्थर आपका निकल आता है। उसके बाद आपको तशखीस करनी होती है, जो फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन होती है अल्ट्रासाउंड होती है, और जो गोल्ड स्टैंडर्ड है जो पिक करेगी करेगी आपके स्टोन को वो सीटी स्कैन होता है। और भी काफ़ी टेस्ट होते हैं लेकिन हम उसकी डिटेल में नहीं जाएंगे, आज हम स्टोन की मैनेजमेंट के ऊपर ज़रा फोकस करते हैं। जो सबसे कॉमन टाइप का स्टोन होता है वो होता है कैल्शियम ऑक्सलेट स्टोन। ये 90-95 यही पत्थर आपके अंदर बन रहा होता है। फिर बाकी यूरिक एसिड भी होते हैं, इन्फेक्शन के स्टोन भी होते हैं। तो अगर आपको ये स्टोन फॉर्मेशन हो रही है तो इसमें कैल्शियम एक एलिमेंट है और ऑक्सलेट है। ऑक्सलेट बहुत प्रॉब्लमेटिक चीज़ है। वैसे ये 20 परसेंट ग़िज़ा से हम लेते हैं, लेकिन इसमें ग़िज़ा का कंट्रोल भी करना ज़रूरी है और फिर बॉडी भी आपका ऑक्सलेट बनाती है। कुछ आपके चीज़ें होती हैं जो आप प्रिवेंट करें तो ऑक्सलेट को आप रोक सकते हैं। ये तो हम अपनी काफ़ी वीडियोस में बता चुके हैं और मैंने एक और भी स्टोन की वीडियो बनाई है, इसका मैं लिंक निकाल नीचे बायो में दे दूँगा आपको। तो उसमें भी आप देख सकते हैं कि ऑक्सलेट क्यों बनता है। स्पिनच, चॉकलेट, coffee, tea और पोटैटोज़, इन सब के एक्सेसिव यूज़ की वजह से आपके बॉडी के अंदर ऑक्सलेट बढ़ता है। कैल्शियम ऑक्सलेट के साथ बाइंड करता है और स्टोन फॉर्मेशन होती है। अगर इसकी बाइंड ना हो तो स्टोन फॉर्मेशन नहीं होगी, वो मैं आपको बताता हूँ। ये थ्योरीज हैं कि ये क्यों बनता है स्टोन। सुपर सैचुरेशन, सैचुरेशन गाढ़ा हो जाता है, इस वजह से बनता है। कुछ लोग कहते हैं विटामिन सी ज़्यादा लेने की वजह से बनता है, कुछ कहते हैं कि प्रोटीन आप बहुत ज़्यादा लेते हैं तो बनता है, कुछ लोग कहते हैं कि जी आप सिट्रेट जो है, जो चीज़ होती है जो कि आपकी इसको बाइंड नहीं करने देती कैल्शियम और ऑक्सलेट को, उसकी कमी हो जाती है तो स्टोन फॉर्मेशन होता है। सिट्रस फ्रूट्स जो है प्रिवेंट करते हैं, सॉल्ट का इंटेक आप नमक ज़्यादा खा रहे हैं तो हो सकता है, कार्बोहाइड्रेट अगर बहुत ज़्यादा आप खा रहे हैं, फैटी फूड बहुत ज़्यादा खा रहे हैं तो हो सकता है। तो इस तरह से आपकी काफ़ी चीज़ें हैं जो कि इसकी प्रिवेंशन करती है। लेकिन स्टोन फॉर्मेशन और प्रिवेंशन पे कुछ थ्योरीज हैं, कुछ भी किसी को पता नहीं कैसे होता है, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके रोल हैं और जिसकी वजह से हम स्टोन प्रिवेंट कर सकते हैं। तो आज मैं आपको वो छः चीज़ें बता रहा हूँ जिसकी वजह से आपकी स्टोन फॉर्मेशन रुक सकती है। सबसे पहली चीज़, आपने जो है दो अशारिया पाँच या तीन लीटर पानी पीना है। लोग कहते हैं तीन लीटर पानी कैसे पिएं, क्या करें? तो जो आपके दस ग्लास होते हैं, ग्यारह ग्लास छोटे होते हैं, वो तकरीबन दो अशारिया पाँच लीटर होते हैं, तो वो आपने इतना पानी पीना है। और दूसरा एक कैटेगरी ये होती है कि आपका यूरिन का कलर कैसा है। अगर आप सियाचिन में हैं तो आप थोड़ा पानी में भी अच्छा आपका पेशाब का कलर आ रहा है, और अगर आप थर के अंदर डेजर्ट में खड़े हैं, सहरा में खड़े हैं, तो वहाँ पे आपने तीन लीटर पिया तब भी गाढ़ा आ रहा है। तो इससे भी आपको पता चलता है अपने पेशाब के रंग से कि क्या जो है आपको पानी का इंटेक अपना रखना है, आपको अपनी बॉडी का खुद ख्याल रखना है। दूसरी चीज़ कि पानी के अंदर एटलीस्ट एक कप जो है वो लेमन डालें। तीन, दो से तीन लोग कहते हैं नींबू डालें, नींबू डाल के आप वो पानी पिएं तो उससे भी स्टोन की जो है पथरी की प्रिवेंशन होती है। तीसरी चीज़ ये है कि आपने ऑक्सलेट जो है, जो मैंने आपको चीज़ें बताई थी जिससे ये कैल्शियम ऑक्सलेट बाइंड करता है, उसको डाइट में कम कर लेना है, जितनी भी मैंने आपको ये चीज़ें बताई। चौथा ये है कि आप अपने पेट पे, कमर में मसाज करें, ताकि जो है जब आपको बहुत शदीद दर्द हो रहा है या आप कोलिक में आए हैं या आपको हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत है तो आप मसाज भी करें, तो इससे भी आपको काफ़ी रिलीफ मिलता है और स्टोन प्रोपल्शन में निकलने में भी काम करता है। पांचवी चीज़ ये है कि जो मैंने आपको बताया है कि जो ये आपकी कार्बोहाइड्रेट की डाइट है उसको आपने कम करना है। कार्बोहाइड्रेट किसे बोलते हैं? डबल रोटी, चावल, जिसमें भी कार्ब्स हैं ना इन सारी चीज़ों में, उसको आपने कम करना है, क्योंकि अगर ये बढ़ेगा तो भी ये आपकी कैल्शियम के और ऑक्सलेट के स्टोन्स की फॉर्मेशन करवाएगा। और आखिरी छठी जो चीज़ है वो सबसे इम्पॉर्टेंट है, लोग उसको बहुत निगलेक्ट कर देते हैं। विटामिन डी का इंटेक आपका अच्छा होना चाहिए, मैग्नीशियम का आपका इंटेक अच्छा होना चाहिए और पोटेशियम का आपका इंटेक अच्छा होना चाहिए। अगर आप ये सारी छः चीज़ें करेंगे तो आपकी स्टोन फॉर्मेशन की चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जो कि प्रिवेंट हो सकती है। अगर आपको एक दफ़ा स्टोन बना है तो अगले दस साल में बहुत ज़्यादा चांस है कि दोबारा भी आपको स्टोन बन सकता है। और अगर आप ये सारी चीज़ें करेंगे तो आप इससे अपने स्टोन की फॉर्मेशन को प्रिवेंट कर सकते हैं। और अपना ख़ास ख्याल रखें। आपका कोई भी सवाल है, कोई भी चीज़ है जो आप पूछना चाहते हैं, आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं सारे सोशल मीडिया पे अवेलेबल हूँ। D R underscore H H U के नाम से मेरे चैनल्स हैं और फेसबुक और यूट्यूब पे मेरा जो चैनल है उसको लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये नीचे एक घंटी का आइकॉन है उसको दबाइएगा ताकि आपको आगे भी अलर्ट रखे। मिलते रहें और अपना ख़ास ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।